Hi guys, welcome you all once again. So इससे प्रीवियस वीडियोस में हम लोग अपने Timer ज़ीरो को ऑलमोस्ट कंप्लीट कर चुके हैं। नेक्स्ट मैं यहाँ पर अभी Timer टू को कवर करूँगा। फ़िलहाल के लिए हम लोग Timer वन को यहाँ पर स्किप कर रहे हैं। ऐसा इसीलिए क्योंकि आपका जो Timer वन है वो एक 16 बिट का Timer है और अगर आप बात करें इसके फीचर्स की तो इसमें हम लोगों को काफ़ी एडवांस और काफ़ी एक्स्ट्रा फीचर्स मिलते हैं as compare to Timer two. ठीक है, तो अगर आप लोग डायरेक्टली यहाँ पर Timer वन को कवर करें तो मे बी आप लोगों को थोड़ा सा ये कठिन लगेगा या थोड़ा सा डिफ़िकल्ट आपको लगेगा, इसीलिए मैं यहाँ पर पहले Timer टू को कवर कर रहा हूँ। ओके, सो शुरू करते हैं हम लोग। सो Timer काउंटर टू जो है वो बेसिकली एक general purpose eight bit timer counter module है। यहाँ पर ये एट बिट है, इसका मतलब ये है कि आप लोगों का इसमें जो वैल्यूज़ स्टोर होंगी वो ज़ीरो से लेके टू फिफ्टी फाइव तक वेरी कर सकती हैं। ओके, नेक्स्ट अगर हम बात करें Timer टू के फीचर्स की तो देखिए आप लोगों का जो Timer टू है वो बेसिकली एक सिंगल चैनल काउंटर है और इससे आप लोग फ्रीक्वेंसीज को भी जनरेट कर सकते हैं और इसमें हम लोगों को टेन बिट का क्लॉक प्री स्केलर मिलता है। ठीक है, तो ये जो तीनों हम लोगों के फीचर्स हैं ये तो आप लोगों को Timer ज़ीरो में भी मिलते हैं। ठीक है, और इसके बाद के आप लोग जो ये फीचर्स देखेंगे ये हम लोगों के Timer टू के एडवांस फीचर्स हैं। तो वन बाय वन हम लोग इनको देख लेते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को Timer टू के साथ सी टी सी मोड मिलता है। ओके, सी टी सी बेसिकली है क्या, ये आप लोगों का clear timer on compare match है, या फिर आप इसको ऑटो रिलोड भी बोलते हैं। ठीक है, तो सी टी सी मोड को हम लोग आगे आने वाली वीडियोस में बहुत अच्छे से समझेंगे। नेक्स्ट आप लोगों को Timer टू के साथ इनबिल्ट पल्स विड्थ मॉड्यूलेटर मिलता है। इसके बाद हम लोगों के Timer टू के साथ दो इंटरप्ट सोर्सेस आपको मिलेंगे। इसमें सबसे पहला आपका Timer ओवरफ्लो इंटरप्ट है और जो दूसरा है वो आपका कंपेयर मैच इंटरप्ट है। और यहाँ पर आप देख पाएंगे टी ओ वी टू जो है ये बेसिकली हम लोगों के Timer टू ओवरफ्लो इंटरप्ट के करस्पॉन्डिंग एक फ्लैग बिट होती है। सिमिलरली हम लोगों के पास यहाँ पर ओ सी एफ टू नाम का एक और इंटरप्ट फ्लैग बिट है और ये बेसिकली कंपेयर मैच इंटरप्ट से एसोसिएट होता है। इसके बाद हम लोगों के पास लास्ट फीचर ये है कि आप लोग यहाँ पर 32 किलोहर्ट्ज़ के क्रिस्टल ऑसिलेटर को एक्सटर्नली कनेक्ट करके भी अपने Timer को रन कर सकते हैं। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोग Timer टू के मोड्स ऑफ ऑपरेशन देखेंगे। देखिए, अगर आप लोगों ने Timer ज़ीरो के साथ काम किया है तो आपको पता होगा Timer ज़ीरो जो है वो एक बेसिक Timer है और उसमें हम लोगों को कोई भी मोड ऑफ ऑपरेशन नहीं मिलते हैं। बट Timer टू जो है वो थोड़ा सा उससे एडवांस है और इसमें आप लोगों को बेसिकली चार मोड्स ऑफ ऑपरेशन मिलते हैं। ओके, तो सबसे पहला इसमें हम लोगों के पास है नॉर्मल मोड और इसके बाद हम लोगों के पास यहाँ पर फेज करेक्ट PWM मोड है।
थर्ड आपके पास यहाँ पर CTC mode है। सीटीसी मोड बेसिकली है क्या, ये आप लोगों का clear timer on compare match है। ओके, इसके बाद आप लोगों के पास यहाँ पर मिलता है आपको फास्ट PWM मोड। अब हम लोगों के TIMER 2 के साथ यहाँ पर चार मोड्स ऑफ ऑपरेशंस तो हैं, बट हम लोगों का जो Timer है पर्टिकुलरली एक टाइम में किसी एक मोड में ही काम कर सकता है। अब ये किस मोड में काम करेगा ये बेसिकली डिपेंड करता है आपके T C C R two register के दो बिट्स पे, ये आपका W G M two zero और W G M two one bits पे डिपेंड करेगा। अगर आप चाहते हैं आपका जो Timer है वो नॉर्मल मोड में चले तो आप लोगों को W G M two zero और टू वन को ज़ीरो ज़ीरो वैल्यूज़ देनी होंगी, और बाय डिफ़ॉल्ट भी आप लोगों की यहाँ पर वैल्यूज़ जो है वो ज़ीरो ज़ीरो ही होती हैं। तो आपका जो Timer है बाय डिफ़ॉल्ट वो नॉर्मल मोड में होता है। अगर आप चाहते हैं यहाँ पर C T C mode use करना तो उसके लिए आप लोगों को W G M two zero और W G M two one को वन और ज़ीरो देना पड़ेगा। सिमिलरली अगर आप लोग यहाँ पर phase correct PWM use करना चाहते हैं तो आपको ज़ीरो वन वैल्यू यहाँ पर देनी पड़ेगी, और अगर आप लोग यहाँ पर फास्ट PWM use करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर दोनों में वैल्यूज़ वन वन देनी पड़ेंगी। और यहाँ पर आपको एक चीज़ और ध्यान देनी है, हम लोगों का जो नॉर्मल मोड है और जो आपका सीटीसी मोड है इनको हम नॉन PWM मोड्स भी बोलते हैं। Okay, so one by one हम लोग आने वाली वीडियोस में इन चारों मोड्स को देखेंगे और इनकी प्रोग्रामिंग को देखेंगे। सो नेक्स्ट हम लोग TIMER 2 से रिलेटेड अपने कुछ डेफिनेशंस को देख लेते हैं। अगर आप लोगों के TIMER 2 की वैल्यू ज़ीरो एक्स ज़ीरो ज़ीरो है या फिर डेसिमल में ये वैल्यू अगर आपकी ज़ीरो है तो इस केस में हम बोलेंगे कि आपका जो Timer है वो बॉटम लेवल पे है। और सिमिलरली अगर आप लोगों के TIMER 2 की वैल्यू ज़ीरो एक्स एफ एफ है या फिर डेसिमल में टू फिफ्टी फाइव है तो इस केस में हम बोलेंगे कि आपका जो TIMER 2 है उसकी वैल्यू मैक्सिमम लेवल पे है या फिर मैक्स लेवल पे है। ओके, नेक्स्ट इसके बाद हम लोगों के पास यहाँ पर टॉप लेवल है और टॉप लेवल की बेसिकली जो वैल्यू है वो डिपेंड करती है आप लोगों के Timer के मोड के ऊपर। अब अगर हम लोग Timer को नॉर्मल मोड में यूज़ कर रहे हैं तो उस केस में जो हम लोगों के Timer की हाईएस्ट वैल्यू है वो हो सकती है 255, या इसको आप लोग मैक्स भी बोलते हैं। तो जब आप लोगों का नॉर्मल मोड होगा उस मोड में जो टॉप है उसकी वैल्यू 255 होगी, या फिर आप बोल सकते हैं टॉप की वैल्यू मैक्स के बराबर होगी। ये आपका नॉर्मल मोड में ऐसा होता है। और अगर आप यहाँ पर सीटीसी मोड यूज़ करें, सीटीसी मोड में बेसिकली होगा क्या, हम लोगों का यहाँ पर ये Timer होता है और यहाँ पर सीटीसी मोड में हम लोगों का एक रजिस्टर होता है O C R two register. Okay, सो O C R two register में आप कुछ भी यहाँ पर वैल्यूज़ दे सकते हैं ज़ीरो से टू फिफ्टी फाइव के बीच में। अब सपोज़ आप लोगों ने ओ सी आर में वैल्यू हंड्रेड के बराबर दी, तो बेसिकली यहाँ पर सी टी सी मोड में होगा क्या, आप लोगों का जो Timer है उसकी वैल्यू इस हंड्रेड से कंपेयर होती रहती है और जैसे ही आप लोगों के Timer की वैल्यू हंड्रेड के इक्वल हो जाती है वैसे ही Timer अपनी वैल्यू को अगेन यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो कर देता है। तो इस केस में हम लोगों का जो टॉप वैल्यू है वो हो जाएगी हंड्रेड के बराबर। ओके, सो सी टी सी मोड में हम लोगों का जो टॉप है उसकी वैल्यू बेसिकली डिपेंड करती है आपके ओ सी आर टू रजिस्टर की वैल्यू पे। अगर आपकी यहाँ पर वैल्यू हंड्रेड है तो आपके टॉप की वैल्यू यहाँ पर Timer की हंड्रेड हो जाएगी। अगर आप यहाँ पर टू हंड्रेड डालते हैं तो आप लोगों के Timer की टॉप की वैल्यू टू हंड्रेड हो जाएगी एंड सो ऑन। नेक्स्ट हम लोग अपने TIMER टू के ब्लॉक डायग्राम को देख लेते हैं। देखिए, किसी भी Timer को रन करने के लिए सबसे पहले हम लोगों को ज़रूरत होती है एक क्लॉक सोर्स की। ओके, तो आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे ये वाला जो हम लोगों का पोर्शन है ये बेसिकली हम लोगों के Timer के लिए क्लॉक सोर्स को ही सेलेक्ट करता है। ओके, मेनली यहाँ पर हम लोगों के पास दो क्लॉक सोर्स हो सकते हैं। पहला तरीका यहाँ पर यह है कि आप लोग इंटरनल क्लॉक को ही अपने Timer के लिए यूज़ करें, मतलब कि जिस क्लॉक सोर्स से आप लोगों का ये सीपीयू रन होता है उसको ही आप लोग अपने Timer का क्लॉक सोर्स भी बनाएं। और दूसरा तरीका यहाँ पर यह है कि आप लोग नाइन्थ और टेंथ नंबर जो पिन है इसके बीच में एक ऑसिलेटर लगाएं या क्रिस्टल ऑसिलेटर आप यहाँ पर लगाएं। तो इसमें बेसिकली होगा क्या, जो भी आप लोगों के ऑसिलेटर की फ्रीक्वेंसी होगी उस फ्रीक्वेंसी से ही हम लोगों का यहाँ पर ये Timer रन होगा। ठीक है, तो जब आप लोग इंटरनल क्लॉक को ही अपने Timer का क्लॉक सोर्स बनाते हैं तो उसको हम लोग यहाँ पर सिंक्रोनस ऑपरेशन बोलते हैं। और जब आप लोग यहाँ पर एक्सटर्नल क्रिस्टल ऑसिलेटर से अपने Timer को रन करते हैं तो इसको हम लोग असिंक्रोनस ऑपरेशन बोलते हैं। और असिंक्रोनस ऑपरेशन को कंट्रोल करने के लिए हम लोगों के पास यहाँ पर ये वाला पूरा ब्लॉक है। ओके, और इसमें हम लोगों का ये जो A S S R N register है, यही रजिस्टर बेसिकली आपके असिंक्रोनस मोड को सेलेक्ट करता है और उसको कंट्रोल करता है। तो फिलहाल हम लोग यहाँ पर इंटरनल क्लॉक को ही अपना क्लॉक सोर्स लेने वाले हैं। तो इस पर्टिकुलर ब्लॉक को फिलहाल हमको समझने की ज़रूरत नहीं है। आगे आने वाली वीडियोस में वन बाय वन हम अपने मोड्स को इस ब्लॉक डायग्राम से समझेंगे। सो बने रहिएगा आप लोग मेरे साथ। बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ आप लोग ज़रूर शेयर करें जो इस टेक्नोलॉजी को सीखना चाहते हैं। So thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।